जोधपुर में जेल की सजा काट रहा आसाराम आज जेल से बाहर आएगा। नाबालिग के साथ यौन शोषण के आरोप में आजीवन कारावास की सजा काट रहा आसाराम पैरोल के आदेश के 14 दिन बाद सेंट्रल जेल से बाहर आएगा। उसे मंगलवार को दोपहर उपचार के लिए मुंबई जाना है, जहां से वह खपोली स्थित माधवबाग अस्पताल पहुंचकर अपना इलाज करवाएगा। आसाराम मंगलवार दोपहर दो बजकर बीस बजे की इंडिगो जोधपुर से मुंबई की रूटीन फ्लाइट से जाएगा। उसके साथ जोधपुर पुलिस के सब इंस्पेक्टर भंवर सिंह सहित चार जवान और दो सेवादार भी होंगे। आपको बता दें कि यौन उत्पीड़न के मामले में आसाराम बापू को बड़ी राहत मिली है। वह 11 साल बाद जेल से बाहर आएगा। Rajasthan Highcourt से उसे इलाज के लिए सात दिन की पैरोल मिल गई है। हालांकि कोर्ट ने सात दिन की इस पैरोल में आसाराम पर कई तरह की शर्तें भी लगाई है। ये पैरोल आसाराम को इलाज करवाने के लिए दी गई है। ऐसे में वह जेल से बाहर तो आएगा, मगर पुलिस की कस्टडी हमेशा बनी रहेगी। पुलिस के जवान हमेशा उसके साथ रहेंगे। इसके साथ इलाज के लिए आने जाने और साथ में तैनात पुलिस टीम का खर्चा भी आसाराम को ही वहन करना होगा। वहीं आदेश में पैरोल की अवधि अस्पताल पहुंचने के समय से गिनी जाएगी। जोधपुर पुलिस ने भी इसके लिए मंगलवार को जेल से एयरपोर्ट तक ले जाने के लिए सुरक्षा के कड़े इंतजामात किए हैं। डीसीपी आलोक श्रीवास्तव ने इस मामले में जानकारी देते हुए बताया कि आसाराम के साथ जोधपुर पुलिस के सब इंस्पेक्टर भंवर सिंह के अधीन चार पुलिसकर्मी जाएंगे। वहीं आसाराम की ओर से कई बार पैरोल के लिए याचिकाएं लगाई गई, मगर आप देखिए कि पहली बार उपचार के लिए 13 अगस्त को न्यायाधीश पुष्पेंद्र सिंह भाटी और न्यायाधीश मुन्नरी लक्ष्मण की खंडपीठ ने जोधपुर एम्स की मेडिकल रिपोर्ट के आधार पर सात दिन की पैरोल आसाराम को दी थी। आसाराम की ओर से हमेशा ये दलील दी जाती रही है कि वह सिर्फ आयुर्वेदिक उपचार ही करवाना चाहता है और यही कारण है कि उसे इस बार सात दिन की पैरोल मिली है। इस दौरान महाराष्ट्र के खोपोली स्थित माधव बाग अस्पताल में हार्ट का उपचार होगा। हाईकोर्ट ने एमरजेंट पैरोल के आदेश में यह स्पष्ट किया है कि पैरोल का समय खपोली पहुंचने से गिना जाएगा और इसके साथ ही आने जाने का समय इस पैरोल में शामिल नहीं होगा। न्यायालय ने अपने आदेश में कई तरह की पाबंदियां आसाराम पर लगाई है। इनमें यह निर्देशित किया गया है कि उसके साथ सहायक रहेंगे जो कि उसकी सुविधा के अनुसार होंगे। इसके साथ ही एक डॉक्टर भी आसाराम रख सकेगा, मगर इसके अतिरिक्त कोई भी व्यक्ति उपचार के दौरान आसाराम से मिल नहीं सकेगा। जहां आसाराम का निजी कमरे में उपचार होगा वहां पर 24 घंटे पुलिस का कड़ा पहरा होगा। इसके साथ ही मीडिया को भी इजाजत नहीं होगी। पैरोल के लिए आसाराम की ओर से व्यक्तिगत रूप से पचास हजार रुपए का बॉन्ड और इसके साथ ही पच्चीस पच्चीस हजार रुपए के दो लोगों की ठोस जमानतें दी गई है। उपचार और आने जाने का पूरा खर्चा आसाराम को ही उठाना होगा। Bureau report, Punjab Kesari, Rajasthan.